राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं seemasingh आप सभी धर्म प्रेमियों को सादर प्रणाम करती हूँ। आज मैं आपको कार्तिक मास के 35वे दिन की व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। एक दिन शौनकादि जी सूत जी से बोले कि हे सूत जी, मनुष्य अपने कर्मों का फल भोगता है। मनुष्य के अच्छे कर्म और बुरे कर्म ही उसे भोगने पड़ते हैं। लेकिन क्या दूसरों का दिया हुआ पुण्य भी मिल जाता है या फिर बिना दिया हुआ पुण्य मिलता है? तब सूत जी कहने लगे कि हे शौनकादि, बिना दिए हुए भी मनुष्य को पाप और पुण्य मिल जाते हैं। सतयुग में एक राजा के द्वारा पाप और पुण्य करने से पूरी प्रजा को पाप और पुण्य का भागी होना पड़ता था। त्रेता युग में ग्राम को, द्वापर में कुल को, परंतु कलयुग में केवल करने वाले को ही पाप और पुण्य का फल मिलता है। एक पात्र में भोजन करने वाले को पाप और पुण्य का आधा आधा भाग मिलता है। दूसरे की निंदा करने और निंदा सुनने से भी उसको जिसकी निंदा कर रहे हैं उसके पाप का फल मिलता है। एक पंक्ति में बैठकर भोजन कर रहे हैं तो उस पंक्ति को जो लांघ देता है वह छठे अंश के पाप को पाता है। संध्या के समय सोने या बोलने से पुण्य का छठा भाग चला जाता है। दूसरे का द्रव्य चुराकर दान करने वाले को भी पाप मिलता है, द्रव्य पाने वाले को फल मिलता है। बिना ऋण दिए मरने वाले का पुण्य धन के अनुसार धनी को मिलता है। उपदेश और सहायता देने वाला पाप पुण्य का छठा अंश पाता है। प्रजा का छठा अंश राजा पाता है। शिष्य से गुरु, पिता से पुत्र, स्त्री से पति भी छठा अंश पाते हैं। पति के चित्त के अनुसार धर्म करने वाली स्त्री पति का आधा पुण्य ले लेती है। इसी प्रकार बिना दिए हुए भी पाप और पुण्य मिलते हैं। इसके संबंध में मैं तुम्हें एक इतिहास सुनाता हूँ। पूर्व काल में उज्जैनी नाम की नगरी में ब्रह्मकर्म से भ्रष्ट पापी, दुष्ट बुद्धि वाला, कंवल और खाल बेचने वाला, जुआ खेलने वाला, मदिरा पीने वाला, वेश्यागामी, चोरी चकारी करने वाला, झूठ बोलने वाला धनेश्वर नाम का एक ब्राह्मण रहता था। वह अपना सामान को बेचने और खरीदने के लिए एक देश से दूसरे देश घुमा करता था। तब एक बार वह अपने सामानों को बेचने के लिए महिष्मती की नगरी में चला गया। माल बेचने के लिए वह एक महीने तक वहीं ठहर गया। एक दिन नर्मदा नदी के तट पर उसने जप और देव पूजन करने वाले ब्राह्मणों को देखा। कार्तिक का महीना चल रहा था।
पूर्णिमा को गाय का पूजन और दीपदान होते हुए देखा। शाम को श्री शिव जी के दीपदान का महोत्सव देखा। पूर्णिमा को दान, हवन, जप करने वाला अक्षय फल को पाता है। अगर कोई महादेव जी और विष्णु जी में अंतर मानता है तो उसका किया हुआ सभी कर्म निष्फल हो जाता है। धनेश्वर यह उत्सव रोज देखता रहा। एक रात्रि को जब वह सो रहा था तो उसे सर्प ने काट लिया। तब वहां के यात्रियों ने धनेश्वर के मुख में तुलसी दल और नर्मदा का जल डाल दिया। थोड़ी देर बाद धनेश्वर की मृत्यु हो गई। तब यमराज के दूत उसे मुगदरों से मारते हुए यमपुरी में ले गए। तब धर्मराज जी ने चित्रगुप्त से कहा कि हे चित्रगुप्त जी, आप इस व्यक्ति का लेखा जोखा पढ़कर सुनाइए। तब चित्रगुप्त जी ने क्रोधित दृष्टि से उस धनेश्वर को देखा और यमराज से कहा कि हे महाराज, यह मनुष्य घोर पापी है। इसने अपनी पूरी आयु में कोई पुण्य कार्य नहीं किया। तब यमराज ने क्रोधित होकर अपने दूतों को आज्ञा दी कि इसे मुगदरों से मारते हुए कुंभीपाक नरक में ले जाओ और खोलते हुए तेल के कड़ाव में इसे डाल दो। दूतों ने धर्मराज जी की आज्ञा का पालन किया। जैसे ही दूतों ने खोलते और उबलते हुए तेल के कड़ाव में धर्मेश्वर को डाला तो वह तेल का गरम कढ़ा शीतल हो गया। दूतों ने यह बात जाकर धर्मराज जी को सुनाई। धर्मराज जी को बड़ा आश्चर्य हुआ। तभी उसी समय नारद मुनि यमराज की सभा में आए। तब यमराज ने नारद मुनि का पूजन किया और उन्हें बैठने के लिए आसन दिया। तब नारद मुनि ने यमराज से कहा कि हे यमराज जी, यह धनेश्वर पापी होते हुए भी कार्तिक मास में व्रत करने वाले, सत्संग करने वाले पुण्यवान लोगों के साथ इसने समय बिताया और मरते समय इसके मुख में नर्मदा का जल और तुलसी दल इसके कंठ में भक्तों के द्वारा छोड़ा गया। इसने पूरा एक मास कार्तिक का विष्णु भक्तों के साथ बिताया। इसने वहां पूजा होते हुए देखी। इसने कार्तिक पूर्णिमा को गाय का पूजन और दीपदान होते हुए देखा। भगवान विष्णु के दीपोत्सव का महोत्सव देखा। इसलिए इसके पूरे जन्म के किए हुए सभी पाप नष्ट हो गए हैं। इसलिए यह नरक का नहीं, स्वर्ग का भागी है। ऐसा कहकर नारद मुनि वापस ब्रह्मलोक को चले गए और धनेश्वर कुबेर का अनुगामी धन यक्ष हुआ, जिसके नाम से अयोध्या में भगवान गदाधर का तीर्थ स्थान बना। पापों से नरक मिलता है और पुण्य से स्वर्ग मिलता है। जो पाप कामना रहित होता है वह सूखा पाप होता है और जो पाप कामना युक्त होता है वह गीला पाप होता है।
कार्तिक मास के व्रत से दोनों तरह के पाप नष्ट हो जाते हैं। कार्तिक मास का व्रत करने वाले के दर्शन मात्र से अनेक जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। कार्तिक मास में पूजा करने वालों को देखने से, दीप दान करने से, गाय का पूजन होते हुए देखने से, शिवजी के दीपदान का महोत्सव देखने मात्र से मनुष्य के एक जन्म के सारे पाप नष्ट हो जाते हैं और मरने के बाद उसे स्वर्ग की प्राप्ति होती है। इस तरह आज मैंने आपको कार्तिक मास के महात्म्य में एक से शुरुआत करी थी और आज मैं आपको कार्तिक मास का अंतिम अध्याय मैंने सुनाया। आशा करती हूँ आपको सभी अध्याय पसंद आए होंगे। अगर आपका कोई अध्याय सुनने से छूट गया है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक छोड़ दूंगी और अगर आपको कोई अध्याय सुनना है तो मैं आपको वो अध्याय दोबारा भी सुना सकती हूँ। कमेंट बॉक्स में लिखकर आप मुझे बताएं, मैं आपके बताए हुए सभी कथा कहानी को सुनाने का पूरा प्रयास करूंगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।